हेलो गाईज, स्वागत है आप लोगों का फिर से हमारे नए योट्यूब चानल डिसिप्लिन ट्रेडर पे तो गाईज, आपने सेयर मारकेट पे आपसंस ट्रेडिंग के बारे में जरूर सुनाओंगा कुछ लोग आपसंस ट्रेडिंग करके लाखो रुपाय कमा लेते हैं यहां तक कि कुछ बड़े आपसंस ट्रेडर इतने एक्सपर्ट होते हैं कि वो कुछी मिन्टों में, कुछी घंटों पे लाखो कडोडो रुपाय प्रॉफिट बुक कर लेते हैं तो अगर आप भी आपसंस ट्रेडिंग का सुरुवात करना चाहते हैं तो यह वीडियो आपके लिए है तो इस वीडियो पे आज मैं आपको बताऊंगा कि एक प्रॉफिटेबल आपसंस ट्रेडर बनने के लिए बेसिक नॉलेज हमको क्या-क्या ज़र रही है तो ध्यान से यह वीडियो का दिखिएगा समझेगा तो मैं कुछ पॉइंट आपको बताता हूँ उसके बाद लास्ट पे मैं आपको आपसंस ट्रेडिंग करके दिखाऊंगा और आपको सिखाऊंगा कि किस टैप से आपसंस ट्रेडिंग किया जाता है तो दिखिए आपसंस ट्रेडिंग अगर आप करना चाहते हैं तो पहला पॉइंट आपका यह है कि आपको प्रॉपर C.E. और P.E. का नॉलेज होना चाहिए कॉल बाई, पूट पाई क्या होता है यह इसका नॉलेज आपको होना चाहिए और अगर आपको इसका नॉलेज नहीं है तो आप हमारे चानल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और आपसंस के बेसिक वीडियो को आप देख सकते हैं आपको क्लियर समझ आ जाएगा इस वीडियो पे मैं आपको यह बता रहा हूँ कि यह यह टम आपको पता होना चाहिए आपको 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 आपसंस ट्रेडिंग करके पैसा बनाना असान नहीं है इसके लिए आपको चीज़े सिखना ही पड़ेगा और अगर आप बीना सिखे यहां आएंगे तो आपका पूरा फंड साप हो जाने वाला है तो असान नहीं है लेकिन अगर आप सीख गए तो चीज़े असान है और सिखेंगे कहां सिखेंगे आप हमारे चानल पे ठीक है, तो third point है, आपको options Greek का knowledge होना चाहिए, चौथा, चौथा point यह है, capital requirement, अगर आप options buyer हैं, तो कितना पैसा लगेगा, अगर आप options seller हैं, तो कितना पैसा लगेगा, इसका knowledge आपको proper होना चाहिए, ठीक है, पाचों point, पाचों point यह है, कि आपको options chain का knowledge proper होना चाहिए, अगर आप एक profitable options trader बनना चाहते हैं तो आपको proper option chain का knowledge भी होना चाहिए ठीक है छटो point आपको proper money manage करने आना चाहिए गाईज ठीक है अक्सर मुझे लोगों का call आता है बैंगलोर साइट के लोगों का call आता है message आता है कि सर हम जो है 10 दिन में 14 लाग रुपए का नुकसान कर बैठे हम 14 दिन पे लगबख 12 लाग रुपए का नुकसान कर बैठे तो इनका इतना कैसे नुकसान हो जाता है तो इनको proper अपना money manage करने नहीं आता है ठीक है तो आपको पता होना चाहिए कि आप एक particular premium पे अगर trade कर रहे है तो आप कितना रुपए दे रहे है तो आप कितना रुपए यहां से बनाएंगे ये चीज़े आपको proper पता होना चाहिए ठीक है सात्वों point आपका ये है कि आपको proper risk और reward manage करने आना चाहिए गाईस ठीक है आपका risk का कितना है आपको reward कितना मिलेगा ये सारे चीज़े आपको पता होना चाहिए और अगर आपको ये चीज़े deeply सिखना है तो आप हमारे चानल को subscribe जरूर करें देखे इस वीडियो पे मैं आपको सिर्फ knowledge दे रहा हूँ कि ये ये चीज़े आपको पता होना चाहिए अगले वीडियो पे मैं आपको और details में बताऊँगा एक एक term को explain करके आप लोगों को बताऊँगा ठीक है तो ये 7 point आपको proper याद करके रखना है अब मैं आपको बताता हूँ कि options trading कैसे करते हैं और कैसे यहाँ से profit निकालते हैं मैं आपको live demo करके दिखाता हूँ ठीक है तो चलिए इस्क्रीन पे चलते हैं तो guys अगर आप पहली बार grow app से options trading करने वाले हैं तो यह वीडियो आपके लिए है ये वीडियो आप धियान से दिखिएगा आप easily options trading करना सीख जाएंगे ठीक है तो धियान से आप दिखिए तो दिखिए हमारा grow app का interface कुछ stripe का दिखाई देता है अगर आप nifty 50 पे trade करना चाहते हैं तो आप nifty 50 वाले index को click करेंगे और अगर आप bank nifty पे trade करना चाहते हैं तो आप bank nifty वाले index को click करेंगे तो मैं यहाँ bank निप्ती वाले इंडेक्स को क्लिक कर दिया उसके बद आपको simply F&O को क्लिक कर देना है उसके बद आपको View Option Chain को क्लिक कर देना है अब दिखे इस टेप का इंटरफेस दिखाई देगा अब आप यहां अपने Capital के हिसाब से जो भी Premium पे अपना View बनाना चाहते हैं Buying का या Selling का वो आप बना सकते हैं आप Call Buy करना चाहते हैं तो Call Buy भी कर सकते हैं Put Buy करना चाहते हैं तो Put Buy भी कर सकते हैं Call Buy करेंगे तो Market उपर जाएगी तो आपको Profit होगा Put Buy करेंगे तो Market नीचे गिरेगी तो आपको Profit होगा तो अभी हम simply put buy करना चाहते हैं यानि कि हमारा view यह है कि market नीचे गिरेगी तो हमको profit होगा तो मैं simply एक premium select करता हूँ यह select किया और simply buy के options को click करता हूँ buy के options को click करने के बाद आपको इधर कुछ भी नहीं करना है यह उपर पे एक काम करना है आपको यह जो आपका delivery रहेगा उसको नहीं क्लिक करना है आपको यह intraday को click करना है यह काम बस आपको करना है अब यहां intraday क्यों select करना है यह आपके दिमाग में question आ रहा होगा तो उसको मैं next video पे cover करूँगा अब मैं simply buy के options को click कर दूँगा तो buy के options को click करने के बाद हमारा order जो है market पे place हो जाएगा और यहां हमको profit नुकसान दिखना शुरू हो जाएगा अगर आप देखेंगे तो second पे ही हमको profit दिखना शुरू हो गया 80 to 90 something का ठीक है तो देखिए इतना तेजी से हमको यहां profit दिखता है देखिए 200 इतना something हमको profit दिख रहा है second पे ठीक है तो इस type से यहां profit होता है अब चाहते है नहीं यार मुझे sufficient profit हो गया मैं यहां से exit होना चाहता हूँ तो जो आपका order चलते रहेगा उसी को आपको click करने है click करने के बाद आपको exit के option में आ जाना है exit के option पे आने के बाद इधार आपको कुछ भी नहीं करना है simply sell के options को click कर देना है आप market से फिर बाहर हो जाएंगे यह देखिए हमको 100 रुपीज का profit हो गया तो guys ऐसे ही options पे profit होता है तीजी से profit होता है और आपको तीजी से profit दे सकता है यह market ठीक है तो काफी potential है आप options trading कीजिए लेकिन सिख के options trading कीजिए अगर आप बीना सिख आएंगे तो आपको बड़ा नुक्सान भी यहाँ हो सकता है तो ध्यान रखिएगा सिख के आना है और अच्छा से आपको trading करना है ठीक है तो चलिए बाए